Hello guys, this is Vipin Baloni and I hope you all are doing well. आप सभी अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। तो एक छोटी सी न्यूज़ थी जो मैं आप सबके साथ में शेयर करना चाहता था। ऑल्दो मैं अपने Instagram पोस्ट और स्टोरी पे ये पहले शेयर कर चुका हूँ, बट देन I thought कि एक प्रॉपर वीडियो बना करके आपको बताऊँ और आपको uh, इस चीज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन दूँ कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो करीबन आज से कुछ महीनों पहले मैंने एक uh, अपनी फ़ोटो सबमिट की थी ICP के photo online online photo submission में। ICP जो कि है International Center of Photography, जो कि New York में एक इंटरनेशनल Exhibition गैलरी है और एक फ़ोटो पब्लिकेशन है। बहुत बड़ी पब्लिकेशन है, बहुत बड़ी Exhibition गैलरी है। तो उनका कोई फ़ोटो सबमिशंस चल रहे थे, तो मैंने अपनी एक photograph सबमिट की थी। मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं थी उस photograph से, बट कुछ टाइम बाद मुझे उनकी तरफ से एक मेल आया ICP की तरफ से and I got to know कि मेरी जो photograph है वो सिलेक्ट की गई है New York में उनकी गैलरी में एग्जिबिट होने के लिए। तो इनिशियली तो मुझे यकीन हुआ नहीं, मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा था, मुझे लगा कि शायद ये कोई गलती से मेल आ गया है, बट फिर उनकी तरफ से जो फॉलोअप मेल्स आए तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ ये सच है। और सच बताऊं तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना था नहीं जब मैंने वो चीज़ देखी। और फाइनली अभी दो दिन पहले उन्होंने मुझे अपनी गैलरी की इमेजेस भेजी हैं जहाँ पे कि मेरी मेरी भी photograph जो है वहाँ पे गैलरी में एग्जिबिट हुई है। और वो photograph को देख करके मुझे सच में बहुत अच्छा फील हुआ और बहुत अच्छा लगा। और not just as a photographer, but मैं समझता हूँ कि किसी भी आर्ट फील्ड के इंसान के लिए, किसी भी क्रिएटिव फील्ड के इंसान के लिए ये बहुत बड़ी बात होती है जब आपके काम को रिकग्नाइज़ किया जाता है, और वो भी इंटरनेशनली जब आपके काम को रिकग्नाइज़ किया जाता है तो ये तो बहुत ही बड़ी बात हो जाती है। तो मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है और बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरे काम को एक वैल्यू दी गई है और एक रिकग्निशन मिला है। तो बस यही एक न्यूज़ थी जो आप सबके साथ में शेयर मैं करना चाहता था। और वीडियो के एंड में मैं इमेजेस आपके साथ में शेयर करूँगा, आप देख सकते हो इमेजेस को। मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप देखो एंड आप अपने रिव्यूज़ और अपना फीडबैक मुझे दो कि कैसा आपको लगा ये सुन करके, मेरी ये न्यूज़ सुन करके। बाकी आ, बस thank you बोलना चाहता हूँ सारे लोगों को जिन्होंने कि अभी तक सपोर्ट मुझे किया है। और बस यही न्यूज़ थी जो आप सबके साथ में मैं शेयर करना चाहता था। तो मुझे लगा कि बजाय कि सिर्फ एक पोस्ट डालने के एक प्रॉपर वीडियो शूट किया जाए और मैं आपको बताऊं। तो बस यही था इस वीडियो में। बाकी जैसा कि आप सबको पता होगा, पोर्ट्रेट बाज़ार जो हमारा पेज है उसमें भी Recently थर्टी के हमने हिट किया है, तीस हज़ार से ऊपर हमारी फैमिली हो गई है पोर्ट्रेट बाज़ार की। तो बहुत जल्द उसमें भी हम एक पोर्ट्रेट फोटोग्राफी कंपटीशन हम करने वाले हैं, तो उसके बारे में भी न्यूज़ मैं आपको देता रहूँगा और आपको अपडेटेड रखूँगा। और उम्मीद करता हूँ कि ये जो वीडियो बना रहा हूँ यूट्यूब के लिए, ऐसे यूट्यूब के लिए और भी वीडियोस मैं आगे बनाता रहूँ। तो यूट्यूब को भी काफ़ी सीरियसली लेना पड़ेगा आज के मतलब आगे से, क्योंकि बहुत स्कोप है यूट्यूब पे। तो आई होप कि मैं आगे यूट्यूब पे वीडियोस भी बनाता रहूँ। और बस ये न्यूज़ आपके साथ में शेयर करनी थी। और that's it from this video. बाकी अगली वीडियो में मिलते हैं और just follow follow me up on Instagram. बाकी लिंक मैं सारे आपके साथ में शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो that's it guys from this video. बाकी just take care and stay healthy, stay safe and take care guys. Bye bye, good night.